अड़तीस साल का विलियम ब्रिटेन के तट पर फ्रांस के सामने पेवेंसी नामक इस जगह पर उतरा। उसकी सेना में लगभग सात हजार आदमी थे, लेकिन इंग्लैंड के राजा हेरोल्ड को हराने की कोशिश में वह यहाँ क्या कर रहा था? वह हेस्टिंग्स की लड़ाई में मारा गया था। शहर में एक नया राजा था। अड़तीस वर्षीय विजेता विलियम को इस इमारत में वर्ष एक हज़ार छियासठ में क्रिसमस के दिन ताज पहनाया गया था। Westminster abbey चर्च में राजा चार्ल्स को अपना ताज मिला। आज चार्ल्स और विलियम अलग हो गए हैं, चौंतीस पीढ़ियों से। विलियम पहले नॉर्मन राजा थे जबकि चार्ल्स नवीनतम है। उनके बीच शक्ति, हिंसा और महत्वाकांक्षा की कहानी है। मारे गए रिश्तेदारों और लूटी गई कॉलोनियों की कहानी। आपने सोचा था कि Meghan Markle की बात एक स्कैंडल था? जब तक आप इस कहानी को नहीं सुनते तब तक प्रतीक्षा करें। विलियम को इंग्लैंड पर विजय प्राप्त हुए चौंतीस वर्ष बीत चुके हैं। उसका तीसरा बेटा सिंहासन पर है, वह भी एक विलियम है, जिसे विलियम द्वितीय कहा जाता है। यह अंग्रेजी शाही परिवार है, सत्ता में बड़ा लेकिन रचनात्मक नामों पर कम। एक दिन विलियम द्वितीय दक्षिणी इंग्लैंड में शिकार कर रहा था, जहां उसके अपने वफादार ने उसे एक तीर से मार डाला। आश्चर्यजनक रूप से किसी ने भी उसके शरीर को बरामद करने की जहमत नहीं उठाई। यह एक तीर बनाने वाला था जिसने अंततः मृत राजा को पाया। कई इतिहासकार सहमत हैं और वे विलियम के छोटे भाई हेनरी पर उंगली उठाते हैं। वह जल्दी में था। उसने पहले विंचेस्टर में खजाना हासिल किया और फिर लंदन चला गया और खुद को राजा बना लिया। अफवाह है कि उसने अपने बड़े भाई को मार डाला था और ब्रिटेन का शाही इतिहास ऐसे विश्वासघात और हत्याओं से भरा पड़ा है। हेनरी के महान पोते किंग जॉन से पूछें, जिन्होंने एक हज़ार एक सौ निन्यानवे में गद्दी संभाली, लेकिन उनके भाई का एक प्रतिद्वंद्वी था जिसका नाम आर्थर था। राजा ने मामलों को अपने हाथ में ले लिया और उसने व्यक्तिगत रूप से अपने भतीजे की हत्या कर दी और उसके शरीर को एक नदी में फेंक दिया। यह आने वाली चीजों का संकेत था। पंद्रहवीं शताब्दी में अंग्रेजी इतिहास के सबसे रक्तरंजित अध्यायों में से एक का खुलासा हो रहा था, जिसे the war of roses कहा जाता था। इसके बारे में कुछ भी अच्छा नहीं है। यह तीस साल का निर्मम और बर्बर गृहयुद्ध था। house of Lancaster और house of York में दो खिलाड़ी थे। उनकी सेनाओं ने चौदह इकहत्तर में एक प्रसिद्ध लड़ाई लड़ी। दो हज़ार लैंकास्ट्रियन सैनिकों का वध कर दिया गया। उस जगह को अभी भी ब्लडी मेडो कहा जाता है। यॉर्क ने शासन करना शुरू कर दिया। उनके राजा एडवर्ड चतुर्थ थे। वह महान जनरल लेकिन बुरे भाई थे। उन्हें अपने भाई जॉर्ज पर शक हुआ जो ड्यूक ऑफ क्लेरेंस थे। एडवर्ड ने अपने भाई को कैद कर लिया और उसे मार डाला। एक हज़ार चार में एडवर्ड चतुर्थ की मृत्यु हो गई। उसका उत्तराधिकारी 12 साल का बेटा था जिसे एडवर्ड भी कहा जाता था। छोटा लड़का लंदन जा रहा था जब उसके चाचा ने उसे रोका। उसने एडवर्ड और उसके भाई को लंदन के टॉवर में डाल दिया, तब से उन्हें किसी ने नहीं देखा। चाचा ने खुद को राजा बनाया, लेकिन दशकों बाद टावर में दो कंकाल मिले। क्या वे एडवर्ड और उसके भाई के थे? आपका अनुमान उतना ही अच्छा है जितना मेरा। हत्यारे चाचा लंबे समय तक राजा नहीं रहे। सिर्फ दो साल बाद उन्होंने सिंहासन खो दिया। खूनी चाचा की हार एक नए शासन की शुरुआत का संकेत देती है। The house of Tudor. उनके पांच सम्राट थे, लेकिन एक प्रसिद्ध था जिसे हेनरी सात के रूप में जाना जाता था। उसका जीवनसाथी होना रूसी रूले खेलने जैसा था। हेनरी ने अपनी दो पत्नियों को तलाक दे दिया और दो और को मार डाला। 36 वर्षों में उन्होंने लगभग सत्तावन हजार लोगों को मार डाला। यह प्रतिदिन लगभग चार लोग होते हैं। उनमें से thomas cromwell एक महान स्टेट्समैन था। क्रॉमवेल हेनरी के मुख्यमंत्री थे। उन्होंने दो बहुत महत्वपूर्ण काम किए। एक राजा के लिए विवाह की व्यवस्था करना था, दूसरा ईसाई धर्म में सुधार करना था। दोनों चीजें उसे हॉन्ट करने के लिए वापस आईं। हेनरी का क्रॉमवेल की चुनी हुई दुल्हन के साथ एक समस्याग्रस्त विवाह था। परिणाम क्रॉमवेल ने अपना सिर खो दिया। हेनरी की बेटी में एलिजाबेथ प्रथम and Mary, the queen of Scots, उनकी प्रतिद्वंद्विता हिस्टोरिक थी। मजेदार तथ्य, मैरी एलिजाबेथ की चचेरी बहन भी थी। एलिजाबेथ ने मैरी को साढ़े अठारह साल कैद में रखा, फिर एक हज़ार पाँच सौ सत्तासी में उसे फांसी दे दी गई। कुल्हाड़ी के तीन झटके उसके सिर पर लगे और आपको लगा कि गेम ऑफ थ्रोन्स खराब है। मैरी की कहानी यहीं समाप्त नहीं होती है। एलिजाबेथ बिना बच्चों के मर गई। उसका उत्तराधिकारी मैरी का बेटा बना, वही मैरी जिसे उसने मार डाला था। उन्होंने 1603 में गद्दी संभाली। यह उस समय के आसपास था जब ब्रिटेन ने कॉलोनीज के बारे में सोचना शुरू किया। बाद में सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में चार्ल्स प्रथम राजा बना। इसमें चार्ल्स की हार हुई और तीन साल बाद उसे मार दिया गया। यह सही है कि एक राजा को मार दिया गया और उसके साथ ही ब्रिटेन एक गणतंत्र बन गया। कोई राजा नहीं, ना कोई शाही परिवार। लेकिन जैसा कि वे कहते हैं कि कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं हो सकती। 1660 में भूमिकाओं की वापसी हुई, चार्ल्स द्वितीय राजा बना। वे अगले चरण उपनिवेशवाद के लिए तैयार थे।
अपनी आंखें बंद करें और दुनिया के किसी भी देश को चुनें, संभावना है कि ब्रिटेन ने उस पर आक्रमण किया हो। लगभग 90% देशों पर अंग्रेजों ने आक्रमण कर दिया, वे 18वीं सदी की महाशक्ति बन गए। उनका आर्थिक मॉडल गुलामी था। ब्रिटेन ने स्लेव व्यापार शुरू नहीं किया, वह पुर्तगाल और स्पेन थे, लेकिन ब्रिटेन ने इसे परफेक्ट किया। उन्होंने लगभग 3.4 मिलियन अफ्रीकियों को उनके कॉलोनीज में पहुंचाया। 2.7 मिलियन जिंदा पहुंचे, बाकी की मौत हो गई। यह सब शाही स्वीकृति के साथ किया गया था। चार्ल्स द्वितीय को याद करें, उनके शासन के दौरान अफ्रीका में रॉयल एडवेंचर्स की कंपनी स्थापित की गई थी। इसके बारे में कुछ भी साहसिक नहीं था। इस कंपनी ने किसी अन्य की तुलना में अधिक दासों को खरीदे थे। इसके शेयरधारकों में शाही परिवार के सदस्य शामिल थे। यदि चार्ल्स द्वितीय ने गुलामी को संस्थागत बना दिया तो चार्ल्स थ्री उसका बोझ उठा रहा है, वह वर्तमान राजा है। उनके पूर्वजों ने वर्जीनिया में दास खरीदे थे। हमें अभी तक माफी नहीं सुनी है। हालांकि पीछे मुड़कर देखें तो हम इस सिंहासन के इस साम्राज्य को क्या कहते हैं। यह मारे गए रिश्तेदारों के खून, गुलामों के पसीने और औपनिवेशिक विषयों पर बनाया गया था। कुछ खातों के अनुसार ब्रिटिश नीति के कारण 100 मिलियन भारतीयों की अकाल मृत्यु हो गई। केवल 40 वर्षों में 100 मिलियन भारतीय। उन्होंने 45 ट्रिलियन डॉलर के संसाधन भी लिए, जो ब्रिटेन की मौजूदा जीडीपी का 15 गुना है। शाही परिवार की गलतियों की कीमत पूरी दुनिया को चुकानी पड़ी है। प्रथम विश्व युद्ध ऐसा ही एक मामला था। मेरा विश्वास न करे, इन पुरुषों पर एक नजर डालें, वे एक जैसे दिखते हैं क्योंकि वे सभी चचेरे भाई हैं। एक इंग्लैंड के जॉर्ज फिफ्थ हैं, दूसरे रूस के ज़ार निकोलस द्वितीय हैं, तीसरे जर्मनी के कैसर विल्हेम द्वितीय हैं। तीनों प्रथम विश्व युद्ध के दौरान शासक थे और तीनों चचेरे भाई भी थे। उनकी प्रतिद्वंद्विता 20 मिलियन लोगों की मृत्यु के साथ समाप्त हुई। यह फ्लैशबैक ब्रिटिश सिंहासन के वास्तविक इतिहास की याद दिलाता है। उन्होंने जो खून बहाया, जिस मासूमियत को उन्होंने अंजाम दिया और जिस जमीन को उन्होंने क्रूरता और निर्ममता से लूटा।